पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों में बीजेपी की परेशानी बढ़ती दिख रही है। महंगाई को लेकर आम जनता परेशान है तो किसान सरकार की वादाखिलाफी से नाराज हैं। किसानों का गुस्सा बीजेपी उम्मीदवारों पर भी निकल रहा है, जिसके बाद अब केंद्र सरकार ने किसानों से एक और वादा कर दिया है। कृषि मंत्री ने संसद में एमएसपी को लेकर बड़ा बयान दिया है, लेकिन किसानों को कृषि मंत्री के बयान पर भरोसा नहीं हो रहा है। पांच राज्यों के विधानसभा चुनावों में बीजेपी मुश्किल में है। खासतौर पर यूपी, पंजाब और उत्तराखंड में किसान जिस तरह से बीजेपी का विरोध कर रहे हैं, उससे साफ है कि पार्टी की इन राज्यों में राह आसान नहीं है। तीन फरवरी को किसानों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ऐलान कर दिया कि 50 से ज्यादा किसान संगठन अब गांव-गांव में घर-घर जाकर लोगों से बीजेपी को वोट ना देने की अपील करेंगे। किसानों का ये गुस्सा बीजेपी की वादा खिलाफी को लेकर है। दरअसल केंद्र सरकार ने कृषि कानूनों की वापसी के बाद किसानों को लिखित में आश्वासन दिया था कि कृषि कानून के खिलाफ आंदोलन के दौरान जो मुकदमे किसानों पर दर्ज हुए हैं उन्हें वापस लिया जाएगा। एमएसपी को लेकर एक कमेटी बनाई जाएगी। किसान धरना स्थल से पीछे हट गए तो सरकार भी वादे से पीछे हट गई, लेकिन जब पांच जनवरी को पीएम मोदी का पंजाब दौरा तय हुआ तो किसानों ने एक बार फिर पीएम के विरोध का बिगुल फूंक दिया। किसानों को मनाने की जिम्मेदारी इस बार संभाली केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने। उन्होंने किसान संगठनों को आश्वासन दिया कि 15 जनवरी तक एमएसपी पर कमेटी बना दी जाएगी और 31 जनवरी तक किसानों पर दर्ज मुकदमे वापस लेने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। लेकिन जब ये समय सीमा भी बीत गई तो किसानों का धैर्य भी जवाब दे गया और 3 फरवरी को संयुक्त किसान मोर्चा ने ऐलान कर दिया कि अब बीजेपी के खिलाफ आंदोलन तेज किया जाएगा। किसानों के गुस्से और विधानसभा चुनावों में होने वाले नुकसान को देखते हुए बीजेपी बैकफुट पर दिखाई दे रही है। मुश्किल में फंसी बीजेपी के लिए इस बार किसानों को मनाने की जिम्मेदारी केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने संभाली है। कृषि मंत्री ने राज्यसभा में कहा कि पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव के बाद एमएसपी को लेकर कमेटी बनाई जाएगी, यानी सरकार ने अब एक बार फिर नई तारीख दे दी है। कृषि मंत्री के बयान से साफ है कि सरकार एक बार फिर किसानों के सामने घुटने टेकती दिख रही है, लेकिन किसानों को सरकार के बयान पर भरोसा नहीं है। किसानों ने भी साफ कर दिया है कि वो सरकार के आश्वासन में इस बार फंसने को तैयार नहीं है। बीजेपी को चुनावों की चिंता है और चुनाव होने के बाद वो फिर अपने वादे से मुकर जाएगी, जैसा पहले दो बार हो चुका है। DB Live की रिपोर्ट।